दोस्तों, जो आर्मी का एग्ज़ाम होना था वो पहले अप्रैल में होना था और उसके बाद खिसकते खिसकते फिर अब फाइनली जो है 25 जुलाई को आपका ये एग्ज़ाम होने जा रहा है। तो आज नहीं तो कल दोस्तों एग्ज़ाम आपका ज़रूर होगा और 25 जुलाई को होने वाला है। लगभग की मान सकते हैं आप 15 अगस्त से पहले आपका रिजल्ट में नाम भी आ जाएगा और 15 अगस्त से पहले बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए होने वाली है, रिजल्ट आ जाएगा और आपका नाम भी उसमें आ जाएगा। तो हम इसमें देखने वाले हैं army gd का ओरिजिनल पेपर, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपका स्कोर कितना रहा ये भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। शुरू करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो यहाँ पर पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर सी 2 अक्टूबर को हो जाएगा इसका सही उत्तर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों पिछली बार भी पूछा गया था ये, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा न्यूयॉर्क में हो जाएगा इसका सही उत्तर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पिछली बार भी पूछा गया था तो आगे भी क्या पता है एग्जाम में आ सकता है। अगला प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी किसके द्वारा बनाया गया था? तो फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाया गया था, तो ये यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा अकबर। फतेहपुर सीकरी अकबर के द्वारा बनाया गया था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध, दूसरा युद्ध, तृतीय युद्ध सभी पिछले पेपर में पूछे जा चुके हैं। तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था वो हुआ था यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है हमको 1761, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था 1761 में, पहला 1526 में, दूसरा फिर 1556 में। तो ये तीनों युद्ध पूछे गए थे एग्जाम में। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है? किसे लेड, लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है, तो ये यहाँ पर पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा option number C Florence Nightingale. तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर, लेडी विद the lamp के नाम से जाना जाता है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नगद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? तो यहाँ पर पूछा गया है भारतीय नगद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई option number D Nashik. Option number D हो जाएगा। जो नासिक यहाँ पर दिया हुआ है, भारतीय नगद जो मुद्रा के नोट हैं वो नासिक में छपते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के आपको बताना है यहाँ पर, हो सके तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रपति। तो यहाँ पर भी डी था, दो उत्तर अभी आपने देखे, दो लगातार सी सी आए, यहाँ पर ये वाला डी आ गया, राष्ट्रपति हो जाएगा इसका सही उत्तर। भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति।
अगला प्रश्न है, रूप ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? तो आपको यहाँ पर बताना है रूप ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर बी, तिब्बत को। तिब्बत को कहा जाता है रूफ ऑफ द वर्ल्ड. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उद्गम स्थान अमरकंटक है? तो ये एसएससी जीडी में भी पूछा गया था पिछली बार प्रश्न है। तो कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है? तो इनमें से आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पर भी बी है, जैसे दो उत्तर ऑप्शन सी आए, फिर उसके बाद दो डी आगे, और अब यहाँ पर देखिए दो लगातार बी उत्तर आगे, तो इसका हो जाएगा नर्मदा। तो नर्मदा हो जाएगा इसका सही उत्तर अमरकंटक से। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को कहा जाता है। पिछली बार भी पूछा गया था अलग तरीके से, निम्न सदन उच्च सदन। तो भारतीय संसद के ऊपरी सदन को कहा जाता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, राज्यसभा को। राज्यसभा को कहा जाता है भारतीय संसद का ऊपरी सदन, और निम्न सदन कहा जाता है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए लोकसभा को। और यहाँ पर पूछा है हमसे उच्च सदन, तो ये हो जाएगा राज्यसभा को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछली बार पूछा गया था गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गेटवे ऑफ इंडिया ये हो जाएगा मुंबई में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, पिछली बार भी पूछा गया था गेटवे ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न है, भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं? तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पिछली बार पूछा गया था कि लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए कितनी आयु सीमा होती है, तो 25। और यहाँ पर जो उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेरे भाई ऑप्शन नंबर ए 5 वर्ष। तो 5 वर्ष हो जाएगा इसका सही उत्तर, क्योंकि यहाँ पर 4 5 6 3 इस तरह से दिया हुआ है, तो 5 वर्ष हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, यहाँ पर देखिए पहले फिर से आया था प्रश्न, ये क्वेश्चन फिर से आ गया यहाँ पर, कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर नर्मदा नदी, ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आपका स्कोर कितना रहा, कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। बाकी मिलेंगे बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। तो thank you friend, thank you so much. आज नहीं तो कल आपका एग्जाम जरूर होगा और 25 जुलाई को कंफर्म हो गया है और 15 अगस्त से पहले रिजल्ट भी आ जाएगा।